हर्याना की हर अपडीट के लिए बेल आइकन दबाएं और सब्सक्राइब करें स्टीवी हर्याना नीजूज इसी कसाद किसान 26 मार्च को भारत बंद करेंगे किसानों के उरसे भारत बंद को सफल बनाने के लिए सब ही से सहीयूग मागा जा रहा है किसानों के ओर से गाउं में बेठक शुरू कर दी गई है सिर्व किसान मोर्चा के नेता सुमवार को सोनीपत में खर खाउंदा और आसपास के शत्र में बैठा करने पहुंचे और उन्होंने वहाँ लोगों से भारत बंद में सयोग मना दबवाली के स्कूल में बीजेपी के कारेकरम का किसानों ने विरोध किया इस दोरान कारेकरम इस्तल पर किसानों ने पहुंचकर जमकर नारेबाजी की जिसके चलते कारेकरम रद करना पड़ा उचाना में किसानों ने डिप्टी सियम दिशन चोटाला के कारेयले के घराव किया और कारेयले में पहुंचकर डिप्टी सियम के प्रसनल सेक्रेटरी जगदीश सियाग को कालेजंडे दिखाए जगदीश सियाग उचाना मंडी में कारेकरताओं के मिटिंग के लिए पहुंचे थे लेकिन किसानों ने घिराओकर बीजेपी और जेजेपी नेताओं के खलाप नारेबाजी की जगदीश सियाग उचाना मंडी में कारेकरताओं के लिए पहुंचे विदायक देवन्दर सिंग बवली को किसानों के विरोध का सामना करना पड़ा जिसके चलते विदायक को कारेकरताओं को बीच में छोड़ कर वापस जाना पड़ा फिजदोरान सेयुक किसान मोर्चा के बैनर तरे किसानों ने कारेकरम इस्तल पर पहुंचकर विदायक के खलाप नारेबाजी की किसानों ने कहा कि विदायक देवन्दर सिंग बवली ने विदायक को विदायक को विदायक को बिदायक को बिदायक को बिदायक को बिदायक क अगर मुखे मंत्री को इसकी जानकारी नहीं है कि उसके मंत्री और अधिकारी क्या गुल खिला रहे हैं तो उनको एक पल भी मुखे मंत्री के पत पर रहने का अधिकार नहीं है वीजने कहा कि उद्व ठाकरे को जल्द से जल्द मुखे मंत्री के पत से इस्तिफा दे देना च पर हर्याना के परिवान मंत्री मुच्णशर्मा ने बलब गर नगर नीगम का उचक निरिक्षन किया इस दोरान जनता से जुड़ी समस्या और निगम में ब्याप्त प्रश्टाचार पर अधिकारी और करमचारीों को जम करला तरा लगाई अधिकारी और करमचारीों को अल्टिमेटम देते हुए कहा कि काम न करने वाले फरिदाबाद छोड़ दे परिवान मंत्री मुल्चन शर्मा ने कहा कि अधिकारी और करमचारी निष्टा से काम करें जनता को कोई परिशानी ना आए वहीं उन्होंने शेत्रिय एमकर अधिकारी को दिशा निर्देश दिये हैं कि वे प्रपटी आईडी को समय पर बना कर दे अपने बयानों को लेकर सुर्पियों में राने वाले केंद्रिय राजे मंतरी रतनल कटारिया एक बार फिर सुर्पियों में आ गये हैं रतनल कटारिया एक बार फिर अंबाला पहुंचे जहां उन्होंने प्रेस कॉन्फरेंस में किसानों के मुद्दे पर परतिकिरिया दी कटारिया ने हाँ जोडते हुए कहा कि किसान हमारे भगवान है उन्होंने कहा कि जब से वो मंत्री बने हैं तब से किसान उनके पीछे पड़े हैं और किसान अंदोलन के चलते तो वो हर कारेकरम में काले जंडे के साथ विरोध किया जा रहा है नुके जिला सचवाले साभागार में जिला लोग संपर्क एम कश्ण निवारन समीती की मासिक बैठक आयोजन किया बता दें कि सकर्था मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल के देखता में बैठक कायोजन हुआ बैठक में सुनवाई के लिए कुल 15 परिवाद रखे गए इनमें 3 मामले पिछली बैठक से लंबी थे और 12 नए मामले रखे गए जन समस्याओं के सुनवाई करते हुए सकर्था मंत्री डॉक्टर बनवारी लाल ने कहा कि कर्ष्ण निवारन समीती की बैठक में जो भी विवाद रखे जावते हैं उन विवादों के समाधान को सही अधिकारी प्रस्तूत करें सिर्शा के सुर्खाव चौके स्थेत महराजा अग्रसेन पार्क में सावारिया संग होली महोसो का योजन किया गया जिसमें शुरी बाबाताराजी कुटिया के मुखे सेवा गविन कांडा ने जोद प्रजवलित की विजोरान भजन गायक पंडित परिक्षित शर्मा ने शुरी खाटू शाम बाबा की महिमा का गुलगान किया कारे करम सवर्य संग होली महोसव में सबसे पहले पंडित कमल शर्मा और पंडित परिक्षित शर्मा ने पूजन संपन करवाया जिसके बाद शुरी बाबा तारा जी कुटिया के मुखे सेवक गुविन कांडा ने विधी विधान से पूजन किया इस मौके पर गुविन कांडा ने कहा कि सिर्शा की भूमी संतों, महत्माओं, पीरों, फकीरों की भूमी है, वहां के लोग भागय शाली है कि उन्हें इस पवित्र भूमी पर रहने का मौका मिला है, बता दें कि उन्होंने माराजा अग्रसेन सेवादल को अपनी ओर से 21,000 रुपए के सर्योग राशी भी परदान की कि प्रदेश में सुंबार देराथ बारिष के साथ वला ब्रिस्टी हुई इससे किसानों पर इसका परभाव पड़ा है, किसान परशान है और वला ब्रिस्टी की वज़ा से भारी नुक्सान होने की अशंका है खेतों में बहुत से फसले पकर तयार हैं और फसलों की कटाई भी शुरू हो गई है ऐसे में ये बारिश के साथ वला बिरिस्टी से पकी हुई फसल बरबाद होने के पूरे असार है किसान अपने खेतों में हुए नुकसान का आकलन कर रहे हैं और जल्द ही प्रशासन को इसकी सूचना देने की तैयारी में पंचाथ चुनाओ को लेकर जमू कश्मीर से 1244 मत पेटियां बलबगड ब्लॉक में वंगाई गई है बलबगड खंड विकास और पंचाथ अदिकारी प्रदिप कुमार की निगरानी में इन पेटियों को यहाँ पर रखवाय गया है पंचाथ अदिकारी की माने तो चुनाओ की तैयारियों को लेकर प्रशासन पूरी तरह से मुस्ताइद है वहीं जिले में दो नई पंचाथों का गटन भी किया गया है और जल्द ही सरकार के दिशा निर्देश के अनुसार सभी चुनाओी कारेयों को पूरा किया जाए जाए इधर बहादुरुगड में देश बर के जाने माने शिल्पकारों का मेला लगा हुआ है शिल्प गुरु और नेशनल आवाड धारक शिल्पकार मेले में अपनी कलाकिरतियों और कला से लोगों को खुब मोहित कर रहे हैं इनी शिल्पकारों में बहादुरुगड के सिधास्थ शिल्पियों का बौंदवाल परिवार भी शामिल है शिल्प मेले में लकडी की तलवार को एक तक अपरतीक बनाते हुए हाथियों की कतार भी लोगों को खुब मोहित कर रही है आपको बता दे कि बौंदवाल परिवार को वुड कॉर्विंग की कला में अब तक पांच नेशनल आवार्ड मिल चुके है चर्किदादरी के गाउं चापर में एक किसान का शौ मिला है मिर्तक किसान का शौ खेतों में बने कमरे में बरामत हुआ है मौके पर पहुंची पुलिस के शौ को पोस्ट मार्टम के लिए समाने अस्पताल में पुलिस ने भिजवा दिया है पुलिस का कहना है कि मिर्टक के सिर पर चोटे लगने से मौत हुई है पुलिस ये भी आशंका जता रही है कि मिर्टक किसान की हत्या की गई है पुलिस के एक ऐसे शक्स को हासी पुलिस ने गरफतार किया है इस बात का खुलासा एस पी नितिका सिंग ने अपने कारेयाले में प्रेस कान्फरेंस कर बताया कि आरोपी सुनिल पर हासी समय दो अन्य चाहरों में साथ मामले दर्ज है स्टी एफ रोटक को भी उसकी तलाश थी फिलाल आरोपी को पुस्ताश के लिए छे दिन की पुलिस रिमांड पर लिया गया है अमबला में गुरू और शिसे के रिष्टे को कलंकित कर देने वाला मामला सामने आया है दरसल एक 14 साल की नबालिक के साथ टूशन टीचर ने ही दुशकर्म की वरदात को अंजाम दिया जिसकी शिकायत नबालिक ने जब पर जनों से की तो पर जनों ने पुलिस को मामले के शिकायत दी पर जनों का आरोप है कि पिछले दो तीन महीने से उनकी बेटी को क्यूशन पढ़ाने वाला युवक उसके साथ दुशकर्म कर रहा था अरोपी द्वारा उनकी बच्ची को ड्राय धंकाया जा रहा था पूरे मामले को लेकर डियस पी मदनल ने बताया कि नबालिक के पर जनों की शिकायत पर पोक्सो एक्ट के तहट मुकदमा दटकर युवको गिरफतार कर कोर्ट में फेश किया लिया प्रदेश में एक बार फिर कुरोना बेकाबू होता नजर आ रहा है बीते 24 गंटे में 865 नए मरीजों की पुष्टी की गई है गुरुग्राम में 121 और करनाल में 116 नए मामले सामने आ है प्रदेश में अब तक 3101 मरीजों की मौत हो चुकी है इसी के साथ हरियाना में कुल 28693 के सामने आ चुके है इसी के साथ एक दिन में 519 मरीजों ने कुरोना को माद दी है और अब तक 2700 से ज्यादा मरीज ठीक हो चुके पंजबूला सेक्टर 121 के सामुदाइक के अंदरे में विधान सभा अध्यक्ष गांचंद गुप्ता ने दो दिवसिये कुरोना टीका कराना अभियान का शुभारम किया इस दो रानों ने जिलावासियों और देशवासियों से अपील की कि वो कुरोना महमारी के बढ़ते प्रफोप को ध्यान में रखते हुए विशेज सलधानिय बढ़ते पतियाबाद में खूरोना फिर बेकाबू होता जा रहा है जाखल के एक सरकारी स्कोल से अब तक 28-28 शात्राइं खूरोना पोजेटिब मिली है मुहिटवाना के निजी स्कूल हिजरावा के एक स्कूल में एक छात्र और भटु शेत्र में भी कुछ छात्र पोजेटिव मिले हैं जिसके मदेनजर डीसी के आदेशों पर शिक्षा अधिकारी की टीम ने शेत्र के सरकारी और प्राइबेट स्कूलों में दविश दी और मास्क पहनने और सोशल डिस्टेंसिंग को लेकर चेकिन की गई रिवाड़ी में कुरोणा वेक्सिनेशन के लिए जिले में दो दिनोत के लिए मेगा कैंप लगाया गया है इस कैंप के माद्यम से दो दिनों में 10,000 टीके लगाये जाने का लक्षा है इसके लिए स्वासत्विभाग ने तैयारिया पूरी कर लि град मेगा कैम्प के दोरान वार्ड नमबर पांच में ठीका करन अभियान चला गया है जहां बुजर्ग ठीका करन के लिए पहुँच रहे हैं वहीं अब तक जिले में 14,640 लोगों को ठीका लगाय जा चुका है करोना के दूसरी लार के साथ ही लोगों ने एक बार फिर करोना के खलाब जंग शुरू कर दी है इसी कड़ी में रेलवे ने पहल की है रेलवे ने रेलवे अस्टेशनों पर करोना से बचाओ के लिए एक दुकान खोली है जिसके तहट कोई भी यातरी अगर मास्क सेंटाइजर भूल जाता है तो वो शक्स यहां से खरिच सकता है इसके लिए रेलवे विभाग ने एक प्राइबेक फर्म की जो दुकान है जिसमें ये समान बेचेगा पुर्णा संकर्मन के लगतार बढ़ते मामलों को देखते हुए गुरुग्राम प्रशासान अलाठ है इसके मधनाजर स्डेम जबीर यादों के नत्रेतों में अलग टीम में बाजारों का निरिक्षण कर रही है वहीं बाजारों में बिना मास्क मिल रहा है लोगों को मास्क पहनने के लिए प्रेजित किया जा रहा है और मास्क भी बाटे जा रहे हैं दुकान दुकानदारों और ग्रांकों की भीड मिलने और नियमों की अवहलना देख स्डेम जबीर यादों ने रोडी बाजार में कुछ दुकांदारों को छेताओनी भी दी कुरोना के तीसरी लहर देश में शुरू हो चुकी है हर्याना परदेश भी से अचुता नहीं है ऐसे में जहां आम जनता को सतर्क रने की जोरत है वहीं स्वास्त विभाग ने भी इस तीसरी लहर से लड़ने के लिए कमर कसली है तो तक पीजियाई ने अपनी तैयारियों का रिवीव शुरू कर दिया इसी कड़ी में पंडित भगवत दयाल शर्मा स्वास्त विश्व विद्याले के खुलपति डक्टर ओपी कालरा ने दावा किया है कि इस तीसरी लड़ाई को लड़ने के लिए उनकी तैयारियां पूरी है जाखल में करोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है राजकी एवरिष्ट माध्यमिक विद्याले की 16 छात्राओं के रिकोर्ट पोजेटिव आने के बाद 12 और छात्राओं के रिकोर्ट कोरोना पोजेटिव आई है जिसके चलते स्वास विवाग पूरी तरह से सतर्क हो गया स्वास विवाग के निर्देशों के बाद स्कूल को दो दिन के लिए बंद कर दिया गया है वहीं इन बच्चों के कंटेक्ट में आने वाले सभी लोगों के सेंप्लिंग करवाई जा रही है कुरोना वारस की दाहर एक बार फिर अपना सिर उठा कर लोगों को अपनी चपेट में ले रही है देश के कई राज्यों में संकर्मन की दर जो दरे हैं वो लगतार बढ़ रही है बढ़ते आंक्रों ने सरकार और अधिकारियों के माते पर्चिंता की लकी रिकीज दी है कुरोना वारस के केसों में हो रही बढ़ोतरी से स्वास्त विभाग अलट मोड में है वहीं पानीपत के नीजी स्कूल के एक ही कक्षा के आठ बचे पोजेटिव मिले हैं जिसके बाद स्कूल को एक अप्रेल तक बंद कर दिया गया चिफ मेडिकल आफिसर डॉक्टर संसलाल बर्मा ने जनकारी देते हुए बताया कि लगतार लोगों से अपील की जा रही है कि कुरोना वारस से बचने के लिए मास्क का लोग इस्तमाल करें कैथल के गांग गुहरा में मिड़े मिल घोटाले को लेकर ग्रामिडों ने स्कूल के गेट पर ताला जड़ दिया पर जनों का आरोप है कि ना तो बच्चों को मिड़े मिल रहा है और ना ही उनके खाते में कोई पैसे आए वहीं जब उन्होंने अपने इस तरफ पर जाच की तो पता लगा कि दो से तीन बार खातों में नगत पैसे खातों से निकलवाए गए हैं ग्रामिडो का आरोप है कि कुछ पैसे अध्यापक ने अपने अकाउंट में डलवाये हैं जिसकी जाच के लिए अधिकारियों से वो मिल चुके हैं पर कोई कारवाई नहीं हुई है इसलिए मजबुरन उन्हें इसकूल में ताला लगाना पड़ा असंद्ध के जैसी पूरा गाव में कोरोन वैक्सिन का सिविर लगाने गई टीम को ग्रामिडों के विरोत का सामना करना पड़ा वैक्सिनेशन की विश्वसिनयता पर गंबीर आरोप लगाते हुए ग्रामिडों ने स्वास्त भीभाग के टीम को बैरंग लौटा दिया ग्रामिलो ने बताया कि उन्हें वैक्सिन की विश्वसनियता पर संदे है और पहले भी लोग टीके के गंभीर प्रड़नाम जेल चुके हैं लेकिन ग्रामिलो नहीं माने और टीम को वापिस लोटना पड़ा बरवाल के खरकड़ा गाउं में ग्रामिलो ने आंगनबाडी सेंटरों के खलाफ पर दर्शन किया इस दौरान ग्रामिलो ने आंगनबाडी के अंदरों पर ताला जड़ दिया गाउं के लोगों ने बताया कि गाउं में पांच आंगन बाड़ी सेंटर हैं पांचों आंगन बाड़ी सेंटरों में बच्चों को राशन नहीं दिया जाता है ग्रामीडों ने आरोप लगाया आंगन बाड़ी सेंटरों में राशन आता है लेकिन राशन को दुकंदारों को भेज दिया जाता है बादुरगण में नेशनल हाईबे नमबर 9 पर किसानों ने जाम लगाया किसान रोतक जाने वाली सड़क पर मोर्चा कोल कर बैठ गया और बिजली काटे जाने का बिरूद कर परदर्शन किया किसानों को बिजली और पीने के पानी की दिकतों का सामना करना पड़ा है किसानों के जाम के चलते वाहन चालकों को भी काफी परशानियों का सामना करना पड़ा वहाई दूसरी और से समय किसानों को बड़ी रहात मिलिया सिरसा जिले में किर्शी विभाग ने उखेडा के बीमारी के कारण खराब हुई रभी की फसल का मुआज़ा जारी कर दिया है 2019-20 का 285 करोड का मुआज़ा जारी किया गया है किर्शी विभाग के उपनी देशक बाबू लाल ने जनकारी थी पानिपत के ताउदेवी लाल पार्क में साथ एकर जमीन पर म्यूजियम बनाने की पैमाईश होने के बाद लोगों ने इसका दिरोज शुरू कर दिया है लोगों का कहना है कि सैकडो हरे भरे पेंड पौदे काटकर साथ एकर की जमीन में कंक्रेट वाली बिल्डिंग खड़ी कर म्यूजियम बनाना ठीक नहीं है सरकार को अगर म्यूजियम बनाना है तो इसके लिए पार्क की जमीन इस्तमाल न की जाए क्योंकि दूर दूर से लोग इस पार्क में आकर हर्याली का अनंद लेते हैं और सुकून की सास लेते है वह一直 आऊ-देविलाल पार्क में म्यूजियम बनाने का विरोत करने को लेकर विशेस मुहिन चलाय जा रही है जिसके लिए पार्क में आने वाले लोगों से म्यूजियम ना बनाने को लेकर हस्ताक्षर करवाय जा रहे है कतल की नई देवी गड़ रोड पर एक गोदाम पर सियम फलाइंग की टीम ने चापे मारी की मौके से करिब 71,000 लीटर जोलन शिंद तेल बरामत किया गया बताया जा रहा है कि यह गोदाम जहां बना है वो अवादी वाला इलाका है और गोदाम के मालिक ने दमकल विभाग से कोई नोसी नहीं ले रखी पतेवाद पुलिस ने ट्रेड फेयर पर करवाई करते हुए ट्रेड फेयर को बंद करवा दिया है बताया जा रहा है कि ट्रेड फेर कुरोना नियमो को ताक पर रखकर चलाया जा रहा था जिस पर पुलिस ने च्छापे मारी की तो देखा यहां लोगों की भारी भीर जुकी हुई है इस बारे में जानकारी देते हुए डिसी डॉक्र नरहील सिंग बांगर ने बताया कि कुरोना नियमो को पालन करने की शर्त पर ट्रेड फेर को शुरू करने की अनुमती दी गई थी लेकिन जब जाच की गई तो पाया गया कि ट्रेड फेर में कुरोना नियमो का पालन नहीं क जिसके बाद उसे सील कर दिया गया है वजलते मौसम के चलते करनाल जीले में किसानों की मुश्किले बढ़ गई है अनुमान है कि अगले 10 से 12 दिनों में फसल की कटाई शुरू हो जाई किसानों का कहना है कि भगवान न करें अगर बारिश और अलब रिष्टी हो गई तो उनकी केतों में खड़ी हुई फसल पूरी तरह से खराब हो जाईगी किसान फसल से ही अपने घर का गुजर बसर करते हैं अगर फसल भी खराब होई तो उन्हें काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ेंगा परवल के नगला सान पूर गाउं में पुलिस टीम पर पत्राव करने के मामले में पुलिस ने दो और आरोपियों को गिरफतार कर लिया है मामले में पुलिस छे आरोपियों को पहले ही गिरफतार कर जेल भेच चुकी है वाना से टिताना पुलिस को ATM कार्ड बदल कर पैसा निकालने वाले शातिर चोर को ग्रफतार करने में कामियावी हासिल हुई है पुलिस को सुचना मिली थी कि एक शक्स ATM कार्ड बदल कर पैसे निकालने के फ्राक में है वो पहले भी पैसे निकाल चुका है सुचना के अधार पर पुलिस रोतक बाइपास पर पहुंची जहां पर शातिर चोर को गिरफतार किया बिवानी के चौधरी बंसी लाल अस्पताल के तीसरी मंजिल से कूद कर मरीज ने खुदकुशी कर ली मिरतक बिवानी के सैनी महला करेने वाला था पड़ोसी से जगडे के बाद घाल होने के बाद इवक को अस्पताल में भरती कराए गया बिवानी सिटी पुलिस के सेचो संदीप कुमार का कैना है कि मामले में जाच चल रही है जाच के बाद ही खुदकुशी की अस्नी वज़ा का पता चले गया बुटान के परधान मंत्री लोते शेरिंग ने कोविश्चेल टीके के चार लाख अथरिक्त डोज मिलने के बाद ट्विट कर परधान मंत्री नरेंद्र मोदी का अभार जता है अमेरिका में कोलोराडो के एक सूपर मार्केट में भीड के बीच एक बंदुकदारी ने जमकर फारिंग की वोल्डर पुलिस ने इसे लेकर लोगों को अलर्ट किया है और कहा है कि कोई इस अलाके में ना आए अफगानिस्तान के राधानी काबूल में पितले 24 गंटों में साथ लोगों की मौत हो गई जबकि तीन घायल हैं बता दें कि एक वाहन में रविवार सुबह एक सड़क के किनारे बंद स्पोर्ट हुआ था सरकारी तेल कंपणियों की ओर से लगतार 24 वे दिन भी पेट्रॉल और डीजल के कीमतों में किसी तरह की बढ़ोत्री नहीं हुई है आज भी पेट्रॉल डीजल के दाम इस्थिर है सोने और चांदी की कीमत में गिरावट दर्श की गई है राश्टिय राजधानी में आज सोना 302 रुपए गिर कर 44,279 रुपए प्रती 10 ग्राम पर पहुँच गया चांदी में भी भारी गिरावट देखने को मिली है चांदी 15,333 रुपए गिर कर 55,319 रुपए परती किलो ग्राम पर पहुँच गई है टीम इंडिया के कप्तान बिराट कॉली ने आउट आफ फर्म चल रहे केल राहूल का एक बार फिर बचाव किया है कॉली ने कहा कि जब लोग किसी खिलाडी के खराफ फर्म की बात करते हैं तो मुझे एक चीज़ समझ आती है कुछ लोग कहेंगे लोगों का काम है कहना दो साल में लगतार चौथा मौका है जब युवा सोनम मलिक ओलंपिक का से पदक विजटा साक्षी मलिक पर भारी पड़ी हरियाना की सोनम ने अपने ही राज्य की साक्षी को आठ साथ के नजदी की अंतर से हरा कर एशियन ओलंपिक क्वालिफाईर और सिनियर एशियन दिन में जगा बना रखी है भारत एक सोन एक रजट और एक कांच से पदक के साथ तीर से रिस्तान करें पिलंगाना में चल रहा है 47 वे जूनियर राष्टिय कवड़ी चैंपियन्शिप के दोरान एक बड़ा हाथसा हो गया सुंबार को चैंपियन्शिप के दोरान दर्शकों से बरे स्टेडियम की घैलरी ढहा गई जिसकी वज़ा से वहां मौजूद बहुत लोग धायल हो गए भारतिय टीमों को विदेश में टूनमेंट खेलने की अनुमती मिलने के बाद अब तक का सबसे बड़ा करोना संकर्मन का मामला सामने आ है तुर्की में बोस्फोरस टूनमेंट खेलने गई 20 सदसे भारतिय मुक्यबास टीम के 8 सदसे करोना संकर्मित पाए गए दिवंगत अबिनेता सुशान सिंग राजपूर्थ की फिल्म चिछोरे को सर्मसेश्ट फिल्म का राष्टे पुरसकार मिला है बेटे के फिल्म को मिले इस सम्मान से उनके पिता केके सिंग ने कहा कि उन्हें आज अपने बेटे पर बहुत धर्ब हो रहा है कंगना को ये पुरसकार फिल्म मडिकणिका और पंगा के लिए मिला रडवीर कपूर मनोज बाजपै समय तई कलाकारों के बाद अब कार्थिक आर्यन भी कुरोना वारस की चपेट में आ गये हैं इस बात की जनकारी अबिनेता ने खुद अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर साज़ा दिए दिगज लेखा का और फिल्मकार सागर सरहदी का निधन हो गया है वो लंबे समय से बिमार चल रहते हैं सागर सरहन दिज ने नूरी बाजार कभी कभी सिलसला चांदनी और दिवाना जैसे फिल्म में लिखी हिंदी फिल्म भोसले के लिए मनुज बाजपै सरवश्यस्ट अभनेता चुने गया है साथी धनुष ने भी बेस्ट एक्टर का पुरसकार जीता उन्हें ये पुरसकार उनकी तमिल फिल्म और सुरन के लिए मिला है